यह वीडियो कंप्लिट करने के बाद में आपकी ऐसे पलता और सपलता के बिच में जो थोड़ी सी एक गैप रह जाता है उसको आप कवर कर लोगे लगबख वो चीजें जिसे नया जानने के वज़े से आप सपलता से थोड़े दूर रह जाते हो या चुक जाते हो या फिर व जिसके हम तरचा करेंगे सबसे जरूरी चीज पूरे मार्केट में एक साइकलोजी होती है और उसको लेके बहुत सारे मित होती हैं जिस पे हम कन्फ्यूज रहते हैं कि यह कैसे करेंगे क्या करेंगे और कॉंस्प्रेशी में वो सारी सीजें सामिल करी गई है जो जाने headphone concept तो हम जाने गलत कर देते हैं यह होता है डायरेक्ट और इंडिर्ट वियूपइंट अगर आप देखो आप जब भी डारने जा रहे हो एक होता है डाइरेक्ट विू पॉंट्थ महतья है वह घ्रिक वेड्मुभ सब्सक्राइब वोल स्टोरी क्या चल रहे और किसेंगार नहीं ट्रीकर से e directing किया जाता जाते और कितना लंबा ड्रीक्षन कीLION तैय करना क την गुए वो इना करता है किसेंग करते हैं यक स्टोरी को फांड आट करते मार्केट में एक setup बन रहा होता है, setup एक structure के अंदर होता है, इस structure से बाहर भी एक story होती है, जो यह connect कर रहा होता है, यहां मानलो wage बन रहा है, break करके market उपर की side जाने वाला trip बनेगा यहां पे, यह कितना जा सकता है, यह story तहीं करेगी, यह आपको एक मिनट पर इतना पहलू द के लगते हैं, यानि कि time इन में matching होना, आप एक मिनट की time frame को larger time frame, यानि कि one day, one day के अलावा one hour और 15 minute इन से properly match कर पाएं, उन story से connect कर पाएं, ज्यादा तर जो गडबड होती है, वो गडबड होती है, एक मिनट का कुछ दूरी पे आप अपना price action को okay करते हो, ट्रेड ले ले और होता क्या है, पंदरा मिनट की चार केंडल किसी भी direction में ऐसे दिख जाती है, अगर आप इसी को एक मिनट पे ले जाके देखोगे, तो बहुत बड़ा चार्ट लगबग 60 मिनट का चार्ट बन जाएगा, जिसमें कई trend lines बन सकती है, ठीक है, अब इन trend lines में resistance support भी मिल आपको क्यों दिख रहा है, क्योंकि आप बड़े टाइम फ्रेम की सारी चीजों को correlate करके connect नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए आपको यह दिखाई दे रहा है, क्योंकि आप direct को indirect सामिल कर रहे हैं, direct में सिरफ ट्रीगर आता है, कि हमें trigger करना है, आपको वहां पे direction ताय नहीं करन तो हमें पूरी स्टғरी देखने होगी यह शिर्फ और सिर्फ हमें यह नहीं देखना कि मार्केट कहा जा रहा है नीचे जा रहा है हमें नीचे के लिए करना है वो सारी स्टेट करने के बाद आपको पता चलता है अब इए दिन आप पहीए weir भी देखोगे तो आपको यह वाला पॉइंट जो अभी चल रहा है मार्केट कि यह आपको तब दिखाई देता है जब आप इस चार्ट में MTF 1 डे का यूज करते हो और यहीं पर आके फिर आपको लगता हां यहां पे डेंशुरेंस आ रही है तो में भी मार्केट एक फिलिक उपर की शाट दे सकता है आप कितना दे सकता है यह चीज़ आप वहां के पैटन वेसे पर देख सकते हो तो यहां पर आता है जो कॉमनली मिस्टेक रहती है जाद तर लोगों की वह रहती है कि डाइरेक्ट व्यूपाइंट और इंडारेक्ट व्यूपाइंट यानि बड़ी टाइम प्रेम के साथ च चार्ट ज्यादा नोइज नहीं देगा बहुत रहर ही नोइज दोगी या होगी ही नहीं एक मिनट के चार्ट पे आपको हर टाइम नोइज दिखे कि कभी ऊपर की ट्रेट कभी नीचे की ट्रेट बायोस नेचर माइंड सेट बनाने में वह बड़ा है और हम मोर्दन 95% है और यह हमारे नुक्सान का कारण बनता है यह कौन स्प्रेशी को सुधार ना होगा यह होगा अपना पहला दूसरा पॉइंट आता है केंडल भी हैविए को लेकर हमेशा एक कैंडल का बिहेवियर कैसा है वो उसकी कह साइकलोजिय आपको समझ में आना चाहिए जैसे यहां से मार्केट पलाट भी सचता है अगर सिचुवेशन लेकिन अगर इसके फेवर में ही रहने वाला तो आपको इसका 50% का रिट्रेश्मेंट यानि कि वह बाइंग करनी चाहिए तो हमें उन केंडल की साइक्लोजी करनी चाहिए जिससे कि हम अपने स्टोप लोग को छोट नहीं होगा अगली केंडल यहां आके रुकती है तो ठीक है और डायेक्ली क्रोस कर गए था रिट्रेट कभी बनी नहीं और यहां से हो जाएगा मार्केट यह आ गया आपका कैंडल भी हैवियर इस पर ए सपोर्ट के उपर मार्केट ऐसी रेक्ली उतने की कोशिश कर जो ना सक्सेस रहती तो उसमें पी यहां पर आके कोसिश करता फिर मार्केट उसको प्रेक करके तो वहां पर क्यों टीशिए है कि शाइकलोजी के साथ टेस्ट करने बहुत ज़्यादा तरूरी है और इस साइक साइक्लोजी उसी में बिल्ड हो चल पनदरा एक मिनट की बात करें तो एक में पूरा जितना चार्ट में एक दिन यह 15 से ठेजल कर चलिल मेंदेट इन चीजों को सोर्ट करते हैं ने कि स्टॉरी फ्रेंट अब डात Premier इन्डेक्ट व्यूपंट्स से जांबंट्स यह पिक्रेटो संपपोर्ण में स्टॉरी स्ट्विक्टों स्टॉरी सब्सक्राइब होती है बट क्या होता है कि यह बड़े टाइम या बड़े चार्ट के ऊपर की साइकलोजी रहती है कि एक मिनट की एक मिनट की साइकलोजी रोंग हो जाएगी ज्यादा अपलाई करना यानि कि इसका 5% होना चाहिए ठीक है तो यह जरूरी है फिर अगले पॉइंट पर आते है साइकलोजीकल कॉनसप्रेसी यह देखो जैसे कि आज़ामपल चैजिंग मार्केट कैसा रहता है यहां पे साइकलोजी एक स्ट्रक्चर या एक फूट्प्रिंट के गोर्डिंग बन जाती है मार्केट हम जैसे कहते हैं कि फृप्लोग के ऊपर का मार्केट है तो वह मार्के मंपारा मायंड सेट पहले ही त्यार है कि हम सेंग में मार्केट जाए गा किना पहुत हो तो मार्केट उपर जाना ही उता है आप tagged E 1 oso मार्केट के डारेकशन और बैरिश निटिनुट है ने हम दो डारेक्शन मार्केट के खुलते ही footprint के according confirm कर लेते हैं कि ये वाले दोनों रहने वाले हैं ये वाले दोनों रहने वाले हैं या completely market ये रखने वाला है या completely market ये रखने वाला या इसमें भी पहले priority किसकी होगी कि पहले priority market bullish जाए फिर again second priority आएगी कि पोज की ये सब footprint से ताई करते हैं और ये ताई करते हैं इसमें already में अगर वह तैयार होता है तो आप प्रेसि में फज़ता होगे आपको नहीं पता जैसे कि आभी मैं आपको डे के चार्ट पे ले गया था और दिखाया था कि वहां देशोरें लगो रही तो देश्रेंस को डाइजेस्ट होना पड़े गा नीचे जाने के लिए यहां फिर व यहां पर एक आपको चाल मिलेगी मिलेगी वह चाल के अगेंस में फिर मार्केट को देख अगर उसके बाद भी मार्केट नीचे जाता है थ्रीपी मिलके मार्केट बहुत तेज़े से नीचे जाएगा मतलब की डेंशुरूनिस पर आपको बढ़िया ट्रेड मिल जाती है तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट हो गया तो यहां पर देखो मार्केट ग्रीड और फियर से ही चलता है तो ग्रीड इंपेक्ट एरिया जो हमारा हो तो ग्रीड को नेश्र को लिए कि मार्केट एक दिसा में तेजी से भाग रहा है ओलड़ी एक ग्रीड है ल से बेरिज नहीं होता बीच में हाई एक्सपेक्टेड होना यानि की पी उसी क्रेट करना रेंज मार्केट करता है उस रेंज को हम समझते हैं और वहां मिल रही जिया यह को बेस्ट अपॉर्जन की ट्रेड प्लान करते हैं तो यहां पे भी आपका साइक्लोजी तो हमने खमालेंगे कैसा इंपेक्ट आएगा ठीक है और जहां मार्केट हाई एक्सपेक्टेड हाई एक्सपेक्टेड को हम बहुसें मार्केट में उपर लेगी 만들어 और चले रहा है तो तो उसका क्लाइमिक्स नेट होगा वहां वाहां पोज की केंडिशन जा घब भी यह रुकेड़ पोज या पी ऊसी में जाना पड़ागा रेंज में जाना पड़ेगा नहीं कि वह चैक्ट को शाइकलोजी यहां क्या करता मार्क के ट्रिगर कर रहा है क्या द क्या त्रेड supplement क्लामेक्स भीहेविएर मारकेट हमेशा एक तु ब्रेक टाइम दिखाता है और एक रुखने के टाइम दिखाता है और इनिशियल स्टार्टिंग की स्टेज पर दिखाता है इन चीजों को आमें समयजनाँ चीजिए कि वह बीहवियर आ रहा है मतलब में भी मारकेट अब रु गैप आप थी यहां से अगर वो कवर नहीं करता है तो मार्केट नीचे बहुत देजी से जाने वाला है या फिर उसे नीचे के व्यूपॉइंट से देखा जा सकता है तो यहां पेंडिंग टार्केट है इसमें रोबो के सिच्वेशन से इंपक्ट होता है मार्केट तो हमें एक हैं उसको ध्यान रखना होता है आज में हैं मेगनेटीं प्रेशर मेगनेटिक प्रेशर क्या होता है मार्के अगर बड़ए टीशिफिटीन या ऐसे लेवल पहर रहा है जैसे यह अधी है बात करें पॉजिशा person 2019 jotain कि पर Joy मेगनेटिक प्रेशर की बाइसे अब मार्केट यहां पोज होगा पोज होने की रीजन क्योंकि यह इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म पे पूज गया यह चैनल हमने दोजार इकीस बाइस देईस और अब चो भी स्टार्ट होने वाला है और यहां तक भी हम यह लेके चल रहे इसके मल्टिपल प्लेटफॉर्म मल्टिपल यूज हमने देखे हैं ऐसे ही जो इंपॉर्टेंट प्राइजक्शन के पड़ाओ आते हैं जो बड़े टाइम फ्रेम पे माइने रखते हैं यह एक दिन एक विक का चार्ट है तो यह प्लेटफॉर्म बहुत माइने रखेगा उसे सारी सुजबूज लेनी पड़ेगी आपको मेगनेटिक प्रेसर भी समझने पड़ेंगे अगर मार्केट को गैफिलिंग करना जा रहा या उपर अटेश्मेंट जा रहा तो वहां पेंडिंग टार्गेट के एरिया को समझना पड़ेगा क्लाइमेक्स बिहेविर मार्क करता है कि वह उपर जाएगा या नीचे जाएगा अगर वह ऊपर की साइड बना रहता है नीचे से से बनाता दो लगवग यह एक इरिया जो रहेगा जो यह चीज बनेगी वह प्यूचि में बनेगी लो ऑई एक्टक्टेट के करन टीज समझना होगा ग्रीड इमपक्तिस ह मार्केट में एक बार एक बरेक कर गया ऐसे करके नीचे के बिना वहां से वह में बहुत बड़े बड़े वीडियो में डाल रखें और यह दिन ऐसा है कि अगर आपको मन्त में दो या तीन टाइम भी मिल जाए तब भी आप इसमें बहुत जबर्दस्त पैसा कमा सकते हैं तो भी आप इसमें अच्छा पैसा कमा सकते हो ठीक है यहां पे केंडल बीएवर क आप देखें जिसे हमएं एक 15 मिनिट देखते हैं तो आपको यहां बायर करने लग जाओ तो कितना मिनिट और वो आया नेचे है के पिए तो आपको यहां से olduğunu हैं यहीं को आपको का हो इसमें candle behavior और candle behavior अलग अलग हो सकता है कि आपको एक मिनट कह रहा हो buying करो पंद्रा मिनट तो नहीं कह रहा ना और जब भी कभी देखो ऐसे अरिया पर आता ब्रेक करने में लग रहा है कि बाइंग जाएगा बट मार्केट तो यह चीजों को समझना होता है क्यों कब कैसी प्रि बिए टारगेट आप यह और इसी चीज की में बात कर रहा था तो वह है आपका पैंडिंग निग मार्केट कैसे में रुकेगा चेंज हो जाएगा आप यह कि ओ पर जाए तो सबसे बड़ी रेड गैंडल नहीं कर दिंग बनेंग यह अमेंड़ बने हैं क्लामेक्स बहुत बड़ी ड़े और आपने यहां पर देख आप सिस्टिंग और एक्सित्रीम किया यहां एकडिकर कि Lamborghini इंतेस पर यहां इन डीरों को ऐसे करें ऐसे करें एक है तो रूप्स करें जब लेक्त के पर ब्रेक करेंगा फिर पोज हो जाएगा या किसी इन लेवलों को ब्रेक करता है न तो वह पोज में चला जाएगा तो यह सारी कि यह सारी साइकलूची को हमेशा दिमाग में बैक माइशा रखो फिर हमारी ट्रेड बनाओ इन थेओरियों की वजह से आप छोटी सी गलती कर आप मार्केट बिना डिटेश्मेंट उपर जाता रहता जाता रहता इसकी बहुत सारे वीडियों देख सकते हो ग्रीड इंपक्ट वाला अगर मार्केट हैवी क्लामे केंडल में रुका है और मार्केट प्योची में जा रहा अगर वह ऐसे इस लेंट यह नीचे की शाइड ट्रेब दिखाएगा एक मिनट पर उसको हम बोलते हैं जी आई अब जी आई इपर वीडियो बने में बड़े बड़े देख सकते हो वहां से पूरा मार्केट टन हो जाता है तो यह सारी चीजे अगर आप ध्यान रखते हो तो बहुत ही बड़ी है ठीक है हो सकता है कि वीड सहल के से बड़ी है कि जए आपने टोर आपर θα शिया कि अगराएगगा थसक्वादस को हम है कि बाले जापर बड़े हो जादेट है अख वीडियो त्रावेत्ट,